हरो इस्टुलेंट आज सेशन 2 अपने स्टार्ट करेंगे आप लोग परिशन एडू बहुत टैप पे जाएए और सेशन 2 देखिएगा सबसे पहले ट्रिपर पॉइंट ट्रिपर पॉइंट जिसको करते हैं इसको समझते हैं ट्रिपर पॉइंट क्या होता है कि अगर 0.01 degree Celsius temperature हो या मैं इसको केल्विल में चेंज कर लों तो 0.01 प्लस 273.15 केल्विल यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 273.16 केल्विल इसको क्या बोलते हैं ट्रिपर पॉइंट अब जर्डल इंफॉर्मेशन एबाउट प्रेशर प्रेशर का हम देखते हैं 1 ATM इकवल तो कितना होता है 7.6 cm आफ एज़ी या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ 7.60 mm आफ एज़ी या मैं इस सिज़ को ऐसा लिख सकता हूँ 7.60 आफ या मैं इसको लिख सकता हूँ 1.013 into 10 की पावर 5 नीटन पर मीटर स्क्वेर या मैं इसको लिख सकता हूँ 1.013 into 10 की पावर 5 पास्कर यह हम गोर concept में पढ़ चुके थे दूसरी बाते हैं कि how to measure pressure pressure को कैसे measure करेंगे प्रेशा को मेज़र करने इसी मिपल सा तरीका देखते हैं how to measure pressure प्रिशर को कैसे मीजर करें है सबसे पारेंगे एक बोरो मीटर लेंगे बैरो मीटर लेंगे आप इस बैरो मीटर को मान लोगी मैंने ऐसे आपको दिखाया और दिखाने के बाद इसमें पूरा का पूरा हमने क्या सब मर्ज कर लिए है क्या फिट लिए इसमें मर्करी मां लेने के बाद हम एक टब ले दिया तब में क्या भड़िया पूरा पूरा क्या रहे मर्करी नरे एक जी अब इस टब को मैं इसमें ऐसे रख देता हूं यह जो लाई हुआ यह मर्करी जहां तक गरेगा उस हाइड को अपन मीजर कर प्रीश क्रियेंट टेह सब्सक्राइब हम एड् vähän यहां के यह जो इयर प्रेशर क्रियेंट और प्रेशर में करते। ज्यान दिजेगा कि एक जितना प्रेशर एयर क्रियेट करेगा इस पोजिसें पे या वही प्रेशर इस बैरोमीटर के नीचे भी यह क्या करेगा उतना ही प्रेशर क्रियेट करेगा यहीं प्रेशर क्रियेट बाइएर इकल टू बिलो आप बोरोमीटर अब यहां से प्रेशर डिटर्माइन करते हैं प्रेशर इकल टू क्या होगा एच रो जी अब देखे किकना इस ता सब्सक्राइब करेंगे तो 76 दिवाइड वाइड हंडेड इन्टू एजी डेंस्टी मरकरी की कितनी होती है यह 13.1 इंटू 10 की पावर 3 केजी पर मीटर स्कुर और ग्राइड इतना होगा 9.8 अब यहां से जो गार हुआ है 1.013 इंटू 10 की पावर 5 न्यूटन मीटर स्कुर आच्छा एक कुश्यं यहां यह बनता है Why for misery pressure, mercury is taken. मर्करि नहीं होता है हेला, बिटिविन पार्टी एंप्रिक बीट्विन पार्टी वज है को किन पाट के हैं कि वोठी फोसर क्षोक्षन दार कुनह ज्यादा होगा जैसे ही हैं यहां यहां मर्करी नहीं चिप्टेगा इस जिए है जैसे गहां लोग कि आगके दिमांद है कि हम वाटर क्यों नेंते हैं यह लेते हैं तो एक बात हो जाती है कि मर्करी की डेंसिटी ज्यादा होती है दूसरी अगर मैं कंपेर करूं देंस्टी आप मर्करी एंडेंस्टी आप वोटर की देंस्टी आइज कंपेर टू मर्करी क्या होती है और इसमें जो मिनिस्कस होता है किस टाइप का होता है कि मर्करी मर्करी सो कड़ता है किस टाइप का मिनिस्कस यह है मिनिस्कस मिनिसकस तो आप देखिए यहां जो वाल पे यह देखिए वाल पे मरकरी चिपका नहीं जब कि वाटर का अगर हम देखें वाटर का मिनिसकस की स्टाइल का होता है मिनिस्कस तो यह क्या है है अगर हम इसको देखते हैं कि पार्टिल और पार्टिल यहां देखे जैसे ही मैंने इसको ऐसे किया कि यहां एक भी पार्टिल क्या है लगवर्टिल निए यह हने को हैने मधारी एक समय सिन रखाए Sydney ए Mhm अब हम देखें आगे आगे इस अब देना आते हैं गैस्टों में एक चीज समझते हैं, सबसे पहले गैस्टों में बायर सुना आपने देखेंगे, कि आप समझे हैं, कि प्रेशर, बोल्यूं अग्द तम्प्रेचर इंपीरो जबंपरेचर जोत्य आद्ध हैं, 5. 1 is always taken constant, 1 is always taken constant, 1 is always taken constant, और अलसो कॉंस्टेंट, ध्यान दीजिएगा, बाहिल स्राइगाता है, एक और इक बाहिल स्राइग, बाहिल स्राइग में देखते हैं, य है, जान अनमicias को बस्राइग में दीजिए धस्राइग को देखते हैं तो अलसो मिल स्राइग कॉंस्टेंगे, फिस्ट गांउ दीजिए इस आउ देखते, बाहिल स्राइग के लाद्यू देखते। inversely proportional to inversely proportional to proportional to inversely proportional to volume हम देखते हैं कि P is inversely proportional to volume अगर मैं अगर मैं प्रपोस्ट्री कॉंस्ताइल को हटाता हूं तो P equal to K 1 by B अगर मैं यहां से देखों तो P equal to K by P, यहां तो नहीं कह सकता हूं, P V equal to K, यहां से चीज और निकाल सकते हैं अपर, यहां से चीज निकाला जा सकता है, P1 V1 equal to P2 V2, ध्यान दीजेगा यह फ़र्भूना इंपोर्टेंट है, इसी पर अपन निमेरिकल करेंगे, ध्यान दीजेगा अब आपते हैं graphical representation पर graphical representation, graphical representation, graphical representation, graphical representation में देखें आदा, तो मैं एक question देता हूं, सबसे पर एक question से start करता हूं, देखें अगर मैं P versus 1 by V का graph दूं, और मैं ऐसे करके आपको दिखा दीए, और मैं इसको T1 ले लिया, T2 ले लिया, P3 ले लिया, ध्यान दीजेगा, और मैं option दे लिया, T1 is greater than, T2 is greater than, T3, दूसरा option दे लिया, T3 is greater than, T2 is greater than, T1, तीसा option दे लिया, T2 is greater than, T3 is greater than, T1, और चोथा option दे लिया, नद, ध्यान दीजेगा, चोथा option क्या दे लिया, नद, हम इसमें देखते हैं, हमने अभी बाइस का पड़ें, P equal to K1YP तो हम इसको Y equal to N और X माल सकते हैं ध्यान दीजेगा कि A क्या बता रहा है, Slope बता रहा है Slope, क्या बता रहा है Slope, तो या M भी Slope बता रहा है तो हम समझते हैं, ideal basic P V equal to NRT, ध्यान दीजेगा अगर मैं इसको यहां से देखू, ध्यान दीजेगा अगर यहां से देखू, तो P V equal to क्या हो जाएदा, K P इसको क्या A constant है P V equal to क्या हो जाएदा K P, ध्यान दीजेगा अगर मैं इसको ऐसे करदू P equal to K P into 1 by V, अब देके हमने इसको क्या माना था, Slope माना था और Slope जितना जादा तो Temperature यहां है, Temperature उतना जादा है हम इसके basis पर कर सकते हैं कि इन तीनों में Slope सबसे ज़्यादा किसका है P1 का ज़्यादा है, Slope अगर ज़्यादा तो Temperature ज़्यादा इस basis पर कौन सो अप्शन सहें Second, First समझ में आने में ज़्यादा अगर स्लोक ज़्यादा तो Temperature क्या होगा ज़्यादा होगा, Clear हुआ अब आते हैं, इसी पर next ग्राफ पर आते हैं, एक कुशन और देखते हैं गैस लॉप पर ध्यान दीजिएगा अगर मैं इसी को ऐसे कर दिया ध्यान दीजिएगा अगर मैं P V V किया अब आपको पता होगा जैसे जैसे Slope बढ़ेंगा Slope Increase, Temperature Increase क्या होगा? Slope Increase Temperature Increase दूसरा ग्राफ अगर देखें अगर मैं P V V के बीच में अगर ग्राफ में खेचू तो आप देखेगा P V V में तो मैं यहां से दिखा रहा हूं P equal to क्या था? K by V था यहां मैं इसको ऐसे भी कह सकता P equal to K by by V तो यह यहां से ऐसे देखेगा ऐसे देखेगा यह क्या है? Rectangular Rectangular Hypergola Rectangular ध्यान दीजिएगा अब यहां से अगर मैं volume को बढ़ाऊओगा तो pressure क्या होगा?да देखे volume को बढ़ाते जा रहाहा तो pressure क्या होगा? तो आप पार यहां बंहा है ऑर अब इसको T1 मानों और इसको T2 मानों तो इसको T2 मानों के कि बिच में को थेमप्रेचर क्या होगा T1 को T2 हो रहे ह। तब उसके वेसिस में हम उसको चाहता सकते हैं आइसो थर्मा है, एक राब क्या है? आइ- आई-सो- थर्मstes अब आगे चाहते हैं और आप देखते हैं इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिए आगे अगर मैं पीवी इपको टू के तो अगर मैं यहां ग्राफ दूँ पीवी वर्सिस पी यहां में ग्राफ यहां खीचू पीवी वर्सिस यही कोई समझ आए तो हमाना बस्वेस वी तो आप बताएं अगर प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्म क्या होगा कंप होगा प्रेश मखा तो क्या होझाぎग है यह दूसरे को मतलब यह क्या पैड़ व्यांटार्व होगा आपकोगा अस 대해서 numa करने कुछ और कुछ देखते हैं ध्यान दीजिए अगर मैं आपसे कहा ऐसे कुश्चन देदें ग्राफ बिट्वें ग्राफ बिट्वें लॉग पी वर्सिस लॉग वी इसके बीच में अगर हमको ग्राफ खिंचना हुआ हम जानते हैं कि पी वी इकल टूट्व चा होता है लोग देखियागा तो फी वी इकल टूट्यो के तो हमको पता है लोग ए इंटू बी क्या हूता है log A plus log B हाँ या ना log A plus log B तो हम इसको का सकते हैं log P plus log V equal to क्या होगा log K हो जाएगा तो अगर मैं इसको ऐसे कर दो log P equal to क्या हो जाएगा log K minus log V या तो मैं इसको ऐसे भी का सकता हूँ minus log V plus log K तो अब यहां से देखिए गा आप लोग मैं की स्टुटेंट हो आपको जादा समझ में आ रहेगा Y equal to क्या हो जाएगा minus M X plus C ये क्या हैं इंटरसेट हैं समझ में आ रहें परिगा ये क्या हैं इंटरसेट हैं आप बताएगे slope EC को तो बोलते हैं M को ही तो slope बोल रहे थे क्या हुए है नीटाइट हुए कि नहीं हौँ slope अगर निगेश्ट हुआ हम इसको देखो बना सकते हैं log P versus log V तो क्या हो slope नीगेश्ट हुआ है हो आप देखिए प्रिज स्लोट नीगेश्ट हुआ है आप इसको हम क्या हो नहीं है लॉग के यही के यही तो क्या है यही तो हमारा इंटर्सेफ्ट है यह लोक के हाँ अगर एंधर पुझ आजा तो 135 की होता है और यह क्या होता है 45 की अब बात मेरी समझ में आ रही है करने हमारा ड्रेफिकल प्रेजिंटेशन को हुआ एक जेए का उच्छ नहीं उसको अपन देख लेते हैं न आगे चलते हैं इसी में मिन गर्फिकल प्रेजिंटेशन भोड़ा देखते हैं देनाते हुआ देखेंगा अगर मैं आपसे कहां कि ऐसे करके आपको दिया गया है जेगा लोग P versus V दिया गया है मानूं कि मैं इसको टी मा लेता हूं इसको टी तू लेता हूं इसको टी थी लेता हूं आप एक बार उसको बताएं अगी रेक्टेंगुलर हाइबर गोलावा ग्राप अपा ने पढ़ा था यहां से अगर मैं देखूं तो यहां से मैं एक लाइ ले सकता हूं आप मैं एक option देता हूं option यह है कि अगर मैं आपसे कहा T1 is greater than T2 is greater than T3 दूसरा option दिया T3 is greater than T2 is greater than T3 T1 आप उसको एक बार बताएं एक राप कौन सा सही होगा देखते हैं अपने देखा था बहुत ध्यान से समझेगा हमने देखा था कि PV equal to RRT देखा था PV equal to RRT और गैसरा में हमने पहले ही कहा था कि मास क्या है constant है अगर मास constant है तो number of modes क्या होंगे constant होगे number of modes constant यह तो हमारा गैस constant है यह constant है अगर मैं इसको K रही है इसको T लिया तो PV equal to KT होगा है ज्यान दीजेगा अगर मैं यहां से करूं तो यहां से मैं एक लाइन से ड्रॉ कर दो एक लाइन यहां से ड्रॉ करो आप देखिए आप हो क्या दिखता है T3 का वोल्यूम जादा औ अर ती तू का वोल्यूम कम जैसे जैसे हम देखते है T1 का वोल्यूम सबसे कम और यहां से अगर हम करें वोल्यूम जादा तो तेंपरेचर भी जादा तो on the basis of this कि T3 का वोल्यूम सबसे जादा वोल्यूम किसका जादा? Volume of T3 is more तो इसका मतलब क्या हो जाएगा Means temperature also Means temperature क्या होगा Also क्या हो जाएगा इसमें कौन सा अप्शन सही हो जाएगा T3 में कौन सा अप्शन सही हो जाएगा Eval option सही होगा Clear वाजी है इतनी बात आपको समझ में आई आप आते हैं एक निमेरिकल में जेही का एक अच्छा सा निमेरिकल देखते हैं Simple सा देखिए दा Numerical on the basis of boils law Numerical on the basis of boils law आप देखिएगा जैसे माम लोग कि मैं यहां एक ऐसे डंबल से कुछ बना देता हैं और यहां से जेही का एक कुश्या है बहुत ध्यान से समझेगा ना यहां से मैं एक दूसरा बलून ऐसे लगा देता हैं अगर माम लोग कि मैं इसका इसका प्रेशर मैं 4 ATM कर दूँ और इसका वोल्यूम जो है मैं कर देता हूँ इसका मैं 30 लीटर कर देता हूँ अब दूखेट के लिए कुश्या आप देखिएगा और मैं यहां एक कॉर्क लगा देता हूँ क्या लगा देता हूँ कॉर्क कॉर्क जैसे ही लगया और यहां का वोल्यूम 30 लीटर है ही अब यहां का प्रेशर को पूछा सिंपल सा कॉश्या है प्रेशर प्रेशर आफटर को ओपन करने के बाद प्रेशर के नाम होगा आप दूष को बताए हैं यहां से हमने एक जरनल इंफ़र्मेशन आपको पता होना चाहिए जन्रल इंफोर्मेशन में आपको बताना हुए ध्यान दीजिएगा इससे तभी पुर्शन जम पाएगा ध्यान दीजिएगा अगर मैं एक बॉप्स ले देता हूँ और मैंने कहाँ A गयस है B गयस है C गयस है वॉल्यूमफ वूचो तो A भी कितना होगा वॉल्यूमाफ वॉल्यूमाफ बड्ड-ड़दक को समझ अपऑश्या ज्यान ही जातक Keith में एक इसको कुछ थो डियए पीवन वीवन और इसको कर तो पीटू वीटू यह फर्मूला पन पढ़ेंगे डैस लोग कर पीवन पीवन इकोल तो पीटू वीटू आप बताएं पीवन कितना है फोर एटियां है जैसे ही मैं इसको ओपन किया हूंगा क्योंकि गैसिस अगर नहीं किया गया तो पूरा का पूरा गैस यहा तो मैं P1 क्या भोलूंगा P1 कितना हो गया 4 ETS और V1 कितना हो गया थ 198 L अब जय से ही मैं इंपcase भूरा तो पूरा पूरा गमिंग जाएगा क्योंकि तो पीटू हमको phynd करना है अब क्या होगा वीटू गया हो जाएगा 30S 13가요,The pressure जादा नहीं तो पूरी पूरी यहां B1 कितना है? 4 और V1 कितना है? 30 लिटर अब एकल टू P2 हमको फाइंड करना है एक इतना है? 60 लिटर अब आप क्या कर सकते हैं? 3 चोप कर बार रहा है एक इतना हो जाएगा? इकल टू P2 इंटू 60 तो P2 इतना है जाएगा? 2 लिटर वाद मेरी समझ में आ रही है यह था हमारा ट्रिपल पॉइंट जनरल इनफॉर्मेसान इबाउट प्रेशर हाउट कुमी जब प्रेशर वाइवी टेक मर्करी फॉर मेजरिंग प्रेशर बैस लोग बॉयल स्वाइब और फिर ग्रैफिकल रिप्रेजेंटेशन निमेरिकन है यह बात इस पर एक कुशन और कि एक कुशन और देखते हैं यहां दीजिए ला एक कुशन फोड़ा सा इसमें चलते हैं जेही का कुशन देखते हैं कि देखिए ला मैं ऐसे करके बता रहा हूं कि मान लोग कि एक सिरेंडर है कुशन सेकंड एक सीलेंडर को मान लोगी किसलेंडर में कितना है मैं यहां कुछ मारबर डाल दे लगवक्त दें मारबर मैंने अब कितने मारबर तें ज्यान दीजिएगा और यहां मानने नुवेबर पिस्टन लगा दिया क्या है? movable piston know oval piston जैसे ही movable piston हमने लगा रहा अब इसका volume मैं मान लेता हूँ किापना है? इसका volume कितना है? 1 liter volume ज्यान जीजी ला volume 1 liter है अब जैसे ही after after press कि यहां तक आगा अब यह जो वॉल्यूम में पत्थर तो उतने मार्बल उतने ही रहेंगे मार्बल उतने मार्बल में कोई कमी तो आएगी नहीं लेकिन अब क्या हो गया वोल्यूम कम हो गया वोल्यूम अभ यहां हो गया 625 mm अब यह पर्प में तो अब यह को दो केस्ट यहां बनाया जा सकता है अगर मैं इसको पीवन डूम और इसको वीवन जहां से समझ यहां यहां इसका प्रेशर टेन एटियम है और आपकर प्रेशिंद पिस्टन एक इतना हो जाता है इस प्रेशर इंप्रीज इस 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 हो जाता है और deقط प्रेशर इस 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 प्रेशर करते हैं कि वाल्युम आफ वान अफ वान आप एक मारवर्ण आपकर आगर जोरीं देखेए अपनगर तो तो माल लेते हैं V, तो for 10 marble के लिए कितना हो जाएगा, for 10 marble कितना हो जाएगा, marble ये कितना हो जाएगा, 10 V, घ्यान दीजेगा, अब जैसे ही, तो ये कितना हो जाएगा, इसको thousand, thousand minus 10 V, क्योंकि पत्थर जो marble है, यहाँ, dash measure नहीं किया जाता, यहाँ, dash insert नहीं होगा, इसलिए इतना ही को ही, हम measure करेंगे, यह वाला पार्ट को निकाहा देगा, तब निकलेगा, जब 1,000 V, यही इसका मतलब क्या हो जाएगा, 1 L equal to 1000 M, आप देखेगा, जैसे ही मैं आगे आया, तो यह अब 100% emission pressure का अगर increase किया गया, तो पहले 10 था, तो अब कितना हो गया, 20, 20 ATM pressure हो गया, 20 ATM का मतलब P2 हो गया, आप volume यहाँ चाह हो गया, volume कितना हो गया, volume V2 कितना हो गया, 625 minus 30, तो बस simple सा, यहाँ से बाइक अपकेट देगे, P1 V1 equal to क्या हो जाएगा, P2 V2, तो P1 कितना ह P1 कितना हो गया, 10 ATM, और volume कितना हो गया, 1000 minus, 1000 minus कितना हो गया, 1000 minus 10 V, equal to, यहाँ कितना हो गया, 20, और A कितना हो गया, 625 minus 10 V, आप मिश्कों बताएगे, तो क्या हो जाएगा, A तो कट जाएगा, खाया, A कितना हो जाएगा, 1000 minus 10 V, equal to कितना हो गया, कितना हो जाएगा जर। यह हो जाएगा 1250 minus 10b , तब क्या हो जाएगा ? sorry 20b , 20b , आग देखिये यहां से कितना हो जाएगा ? यहां से होगा .. यह हो जाएगा, 250 इकल टू कितना हो जाएगा, 10 वी, तो V सी इकल टू कितना हो जाएगा, बाइल टेन कितना, 25, वॉल्यूम कितना हो जाएगा, 8 मारबर का ग्लिटफाई, ना आप देखिए गा कोशन तो पढ़िए गा फिर उसके बाद आपन नेक सेसं में देखेंगे